हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है कि आप बहुत अच्छे होंगे। आज है 30 नवंबर और 30 नवंबर साल 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आप सभी प्यारे बच्चों को राधे राधे। कल आपसे एक सवाल किया था, उस सवाल का ठीक आंसर क्या होगा कि हाल ही में मत्स्य विभाग ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में टूना क्लस्टर के विकास को अधिसूचित किया है? तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो सही आंसर था आपका वो था अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अब देखो टूना जो है ना ये खाने वाली मछली है और मैं आपको बता देता हूँ कि अभी ना कोशिश ये करेंगे कि भारत सरकार का कोशिश ये है कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन EEZ जो है ना <clears throat> इसके अंदर लगभग लगभग इस, वैसे तो मैं आपको बताऊं कि अंडमान निकोबार जो है ना इसका EEZ सबसे बड़ा है और यहाँ पे लगभग ना साठ हजार मिलियन सॉरी साठ हजार मैट्रिक टन <clears throat> इतनी मछलियां हैं। आपका एक सवाल होगा कि सर ये एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन EEZ क्या होता है? कोई भी देश होता है ना उसके समुद्री तटरेखा से लगभग 200 नॉटिकल माइल्स 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया है ना वो उसी देश का ही होता है। वहाँ पे वो रिसर्च कर सकते हैं, फिशिंग कर सकते हैं, वो उनका अधिकार होता है। <clears throat> तो एक एक नॉटिकल माइल में जो है ना वो 1.6 किलोमीटर के लगभग होता है आपका। तो 200 नॉटिकल नॉटिकल माइल तक का एरिया जो है ना वो भारत का है। और इस एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन ये अंडमान निकोबार का सबसे ज़्यादा है। क्यों होगा सर? क्योंकि तटरेखा से ऐसे है और यहाँ पे पड़ता है अंडमान निकोबार। आप सोच के देखो इसका 200 ऐसे करके पूरा लंबा रेडियस, तो एक काफ़ी बड़ा एरिया है। इतने बड़े एरिया में लगभग लगभग साठ हज़ार मैट्रिक टन, साठ हज़ार मैट्रिक टन जो है ना ये इतनी टूना और टूना जैसी कई सारी मछलियां हैं जिनको खाया जा सकता है। तो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या है सर हमारा? तो ये दक्षिण भारत या दक्षिण भारत के तट से समुद्र के अंदर 200 नॉटिकल माइल तक का एरिया है जो ना वहाँ पे कोई और मछली पकड़ नहीं सकता है, केवल और केवल भारत का ही यहाँ पे अधिकार होगा। अच्छा सर, भारत का ना मत्स्य पालन या मत्स्य संपदा योजना का टारगेट क्या है? <clears throat> तो भारत का टारगेट ये है कि साल 2024-25, साल 2024-25 तक जो है ना भारत लगभग 220 लाख, 220 लाख मैट्रिक टन, 220 लाख मैट्रिक टन है ना मछली उत्पादन करना चाहता है भारत। इतना टारगेट रखा है भारत ने। और भारत ने ना इस इसी योजना के चलते हुए इसी टारगेट में एक चीज को और एड ऑन भी किया है, क्या कि per capita fish, per capita per capita fish consumption जो है ना, per capita fish consumption, <clears throat> fish consumption का मतलब क्या है कि जो लोग मछली खाते हैं तो पर कैपिटा फिश कंजप्शन है उसको पाँच किलो से बढ़ा के बारह किलो करना चाहते हैं। इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब है कि भारत में अभी ऑन एन एवरेज पर पर्सन पाँच किलो मछली खाते हैं, इसको बारह किलो तक बढ़ाना चाहते हैं। अभी पर पर्सन ज़्यादा मछली खाए पाँच किलो, हालांकि ऑन एन एवरेज मतलब लगभग चालीस परसेंट लोग तो प्योर वेजिटेरियन ही है, इंक्लूडिंग मी, और खैर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मतलब नॉन वेज और वेज दोनों खा लेते हैं, और कुछ प्योर नॉन वेज ही भी होते हैं। तो उसमें ओवरऑल रेशियो निकल के आता है कि पर पर्सन जो है ना वो पाँच किलो मछली अभी खा रहे हैं, पर भारत सरकार चाहती है कि इसे पाँच किलो से बढ़ा के बारह किलो किया जाए पर, पर पर्सन। और एक लाख करोड़ का फिश एक्सपोर्ट करना भी भारत सरकार का टारगेट है इसी योजना के चलते हुए। एक लाख करोड़, एक लाख करोड़ का फिश एक्सपोर्ट करना चाहते हैं भारत आने वाले इस फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार पच्चीस में। ये प्रधानमंत्री मत्स्य पालन योजना जो है ना, मत्स्य संपदा योजना, ये कौन से डिपार्टमेंट के अंदर आती है? तो ये मत्स्य पालन एक डिपार्टमेंट है, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी डिपार्टमेंट है, उसी के चल उसी के अंडर ही आती है ये। और अभी भारत में एक ना फिशिंग हार्बर भी बन रहा है, आपने शायद इसको न्यूज़ में सुना हो तो। फिशिंग हार्बर, फिशिंग हार्बर कहाँ बन रहा है? फिशिंग हार्बर हमारा भारत में बनाया जा रहा है केरल के अंदर। केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, वहाँ पे बनाया जा रहा है फिशिंग हार्बर। उसका एग्जैक्ट नाम आपको मैं बताऊं तो क्या है, उसका एग्जैक्ट नाम है मुथला, मुथला पोजी, मुथला पोजी, मुथला पोजी, मुथला पोजी जो है ना उसका नाम, मुथला पोजी फिशिंग हार्बर उसका नाम है। और भारत में वैसे मछली जो एक्चुअली लोग जा पकड़ते ज़्यादा कहाँ पे हैं, तो एस्चुरी पे ज़्यादा पकड़ते हैं। एस्चुरी, एस्चुरी आपने एक ज्योग्राफिकल टर्म्स होगी, कई बार सुना होगा जो एस्चुरी को। खारा पानी और मीठे पानी का जो मिलन होता है ना उसको एस्चुरी कहते हैं, जहाँ पे नदी और समुद्र मिलते हैं। मतलब जैसे नर्मदा नदी है, डायरेक्ट जो है ना समुद्र में मिल रही है इस जगह पे। अब क्या है कि मछलियां, नदी की मछली नदी में रहना पसंद करेगी, समुद्र की मछली समुद्र में रहना। तो नदियां वापस उल्टी तैर के आती है, नदी की मछली वापस नदी में आना चाहती है समुद्र में गिरते समय। यहीं पे मछुआरे लोग जाल बिछा के और मछलियों को पकड़ लेते हैं। और ये वाला जो एस्चुरी है ना, इसको वैसे फिशिंग जोन के नाम से भी जानते हैं, इसको इंडिया में फिशिंग जोन कहा करते हैं, फिशिंग जोन, ठीक है। तो अंडमान निकोबार है, अंडमान निकोबार द्वीप है यहाँ पे। तो यहाँ पे कुछ द्वीपों के <clears throat> नाम बदले गए हैं, जैसे इसकी राजधानी <clears throat> का एक पोर्ट ब्लेयर का कुछ नाम चेंजेस हुए हैं, कोई शहीद है, कोई विजया द्वीप है, कोई हैवलॉक द्वीप है, स्वराज द्वीप है। आप बता सकते हो इसके बारे में? चलो आपको होमवर्क दिया मैंने यहीं पे, साथ के साथ ही जवाब देना मुझे। थोड़ा और आगे जाता हूं मैं, ठीक है ना। ये मेरा बड़ा मन रहता है ऐसे डिटेल से आपको नेशनल करंट अफेयर पढ़ाने का। I will try, Radhe Rani कृपा बनाए रखे तो एक तारीख से पूरा पूरा मन बना रखा है, और वहाँ से रेगुलरली मैं आपके लिए, जैसे ये हरियाणा का करंट अफेयर आ रहा है वैसे वैसे एक तारीख से पंक्चुअल होके और आपके लिए एक ऐसा वीडियो नेशनल का भी पर डे देता रहूँ, इससे आपकी नॉलेज <coughs> और करंट अफेयर बहुत डेप्थ में तैयार हो जाएं और पेपर में आने वाले क्वेश्चन प्रिपेयर हो जाएं आपके, ठीक है। वैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूँ लेकिन कुछ बैचेज में पढ़ा रहा हूँ, ये क्वेश्चन उसी उन्हीं क्लासेस के ही हैं ये, लेकिन आपको फ्री में वाई टी क्लासेस पे, अभी तो मेरी ये नेशनल करंट अफेयर की क्लासेस जो है ना वो पेड क्लासेस जाती है तो सिविल्स की क्लासेस पे, बट मैं चाहता हूँ कि वाई टी पे आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये डेली एक वीडियो प्रोवाइड करवाई दूँ नेशनल करंट अफेयर का, तो आपको कहीं भटकना नहीं पड़ेगा। उसके बाद में करंट अफेयर आप पढ़ते बहुत होंगे, लेकिन करंट अफेयर पढ़ना और एक वही सेम क्वेश्चन पेपर में आना वो बहुत मायने रखता है, क्योंकि मैं करंट अफेयर कभी बनाता हूँ तो हमेशा सिलेबस को ध्यान में रख के ही बनाता हूँ, मेरे आगे सिलेबस ही सामने होता है, फिर ही मैं एक क्वेश्चन प्रिपेयर करूँगा, यूँ मान के चलो, ठीक है। सो आप ये ये बड़े हाईली इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा इनका डेप्थ जो है ना वो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़रूरी रहता है। <clears throat> खैर आप प्रतिज्ञा बैच ले सकते हैं वैसे, अगर Star IQ Application पे आप लेना चाहते हैं, सीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग, ठीक है। हरियाणा के किस जिले में भारत का पहला संविधान संग्रहालय खोला गया है? भारत का पहला संविधान संग्रहालय खोला गया है कहाँ पे? सोनीपत के अंदर खोला गया है। ये मैंने पढ़ा दिया था अभी रिसेंट आपको, India's first constitution museum in Haryana Sonipat. India's first constitution museum Haryana के अंदर भारत के लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने इसका उद्घाटन किया है और ये museum OP Jindal global university के अंदर ओपन हुआ है आपका। Seventy fifth anniversary of India's constitution, वहाँ पे इसका इनिशिएशन जो है ना उसका उद्घाटन किया गया था छब्बीस छब्बीस नवंबर, ठीक है ना, छब्बीस नवंबर, ये तारीख याद कर सकते हो आप। हाल ही में किस विभाग ने राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार के विजेता 2024 के विजेताओं की घोषणा की है? तो ये डिपार्टमेंट है जिसका नाम है पशुपालन और डेयरी डिपार्टमेंट। इस डिपार्टमेंट के द्वारा जो है ना अभी animal husbandry and dairy department है, इसके द्वारा राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार साल 2024 के विजेताओं की जो है ना वो घोषणा की गई है। और ये बेसिकली राष्ट्रीय दूध दिवस भी मनाया जाता है 26 नवंबर को संविधान दिवस के साथ साथ। और राष्ट्रीय दूध दिवस जो है ना इसी के अवसर पर ये पशुधन और डेयरी क्षेत्र में जिन्होंने बेस्ट काम किया है उनको ये अवार्ड दिया जाता है। इसके लिए उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य बेसिकली क्या है कि हमारे भारत के अंदर जो रीजनल लेवल पे, छोटे लेवल पे पशुपालन और डेयरी जो है ना उस डिपार्टमेंट को बढ़ाना, ठीक है ना। इसके अलावा एक चीज़ और है, राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार का एक और आपका आ, क्या कहते हैं उद्देश्य है, वो ये भी है आपका कि डेयरी और पशुपालन के योगदान को मान्यता देना। स्वदेशी गाय भैंसों की नस्ल को पालने के लिए सर्वश्रेष्ठ डेयरी किसान का अवार्ड मिलता है इसमें, कृत्रिम गर्भाधान के लिए अवार्ड मिलता है इसमें, सर्वोच्च डेयरी सहकारी दूध उत्पादक डेयरी कंपनी वगैरह है या किसान संगठन है उसके लिए, इसके अलावा पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए विशेष पुरस्कार साल 2024 में ही अभी स्टार्ट किए गए हैं। 2024 से ही से ही क्षेत्र में डेयरी विकास गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए भी अवार्ड स्टार्ट किए गए हैं। और अभी रिसेंट मैंने क्वेश्चन आपको पढ़ाया था कि देसी गाय भैंस नस्लों का पालन करने वाली सर्वश्रेष्ठ डेयरी किसान श्रीमती रेणु है, जो कि हरियाणा के झज्जर से है। सर्वश्रेष्ठ डेयरी सहकारी समिति दूध उत्पादक कंपनी जो है ना, ये है the Gabat milk producer cooperative society limited limited company Aravalli Gujarat की है ये। सर्वश्रेष्ठ कृत्रिम गर्भाधान वाली कंपनी जो है वो श्री भास्कर प्रधान को मिला था। सुब सुबरानपुर उड़ीसा का क्षेत्र है, वहाँ के हैं ये। पशुधन क्षेत्र पर जो है ना वो बेसिकली सरकार के द्वारा सकल मूल्य संवर्धन में एक तिहाई का योगदान देता है और चक्रवृद्धि वार्षिक वृद्धि दर आठ परसेंट से ज़्यादा है। यह किसानों की आय बढ़ाने, विशेषकर भूमिहीन, छोटे और सीमांत किसानों तथा महिलाओं के लिए किफ़ायती और पौष्टिक भोजन उपलब्ध करवाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। राष्ट्रीय गोकुल मिशन जो है ना, ये कब स्टार्ट किया गया था? साल 2014 के अंदर राष्ट्रीय गोजातीय प्रजनन डेयरी विकास कार्यक्रम के अंतर्गत इसकी शुरुआत हुई थी। राष्ट्रीय गोजातीय प्रजनन कार्यक्रम जो है ना, ये मान्यता प्राप्त देसी नस्लों का संरक्षण और विकास के लिए जिम्मेदार है। और राष्ट्रीय डेयरी विकास कार्यक्रम जो है ना, इसमें क्या है, दुग्ध के जो संघ है, महासंघ है, खरीद है, उनके ऊपर प्रोसेस है, उनकी मार्केटिंग है, उससे, उसके रिलेटेड काम करता है ये। इसका टारगेट यही है, देसी गोजातीय नस्लों का संरक्षण और विकास करना, स्वदेशी नस्लों की उत्पादकता में सुधार लाकर आर्थिक गोदान को अधिकतम करना, ये इसका सीधा सीधा टारगेट है। बहुत प्यारा सवाल है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, सीधा सीधा। अग्नि परीक्षा अभ्यास अभी रिसेंटली हरियाणा में कहाँ हुआ है? ये अभ्यास हुआ है हाल ही में हरियाणा के गुरुग्राम में हुआ है। एनएसजी, अभी मेरे ख्याल से कौन सा पेपर था, ग्रुप डी का पेपर था मेरे ख्याल से, अगर मैं ठीक हूँ तो, अगर मैं गलत हूँ तो कोई और भी पेपर होगा शायद, पर मैंने कोई रिसेंट पेपर सोल्व करवाया था, उसमें एक क्वेश्चन यही पूछा था एनएसजी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो उसका आंसर गुरुग्राम ही था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वैसे कई सारे पेपरों में ऑलरेडी ये और भी पेपरों में पूछा जा चुका है, भारत के पेपरों में भी, मतलब हरियाणा के पेपर के अलावा भी नेशनल लेवल के एग्जाम होते हैं, उन एग्जाम में भी रिपीट हुआ है ये सवाल। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी ने हरियाणा के गुरुग्राम में एनएसजी गैरिसन में दसवां राष्ट्रीय संयुक्त <clears throat> आतंकवादी रोधी अभ्यास है, अग्नि परीक्षा अभ्यास है, इसका आठवां संस, राष्ट्रीय संस्करण जो है ना विस्फोट कवच अभ्यास, इसका समा, समापन किया है अभी रिसेंटली। तो दो अभ्यास है यहाँ पे, एक तो अग्नि परीक्षा अभ्यास, एक और है विस्फोट कवच अभ्यास। यह अभ्यास 3 से 16 नवंबर 2024 तक आयोजित किया गया था। इस अभ्यास का उद्देश्य आतंकवाद और बम निरोधक जो परिदृश्य है उन पे एनएसजी और राज्य बलों के बीच में कम्युनिकेशन या तालमेल बढ़ाना है। <clears throat> इस अभ्यास में आंध्र प्रदेश, बिहार, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरल, जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी, चंडीगढ़, इनकी टोटल 31 टीमों ने इसमें हिस्सा लिया था।
और इसके अलावा सी ए सी ए पी एफ की भी 10 टीमों ने हिस्सा लिया, जिसमें कुल छह सौ सतासठ विशिष्ट कमांडो जो है ना वो भी शामिल हुए थे। एनएसजी कमांडो ने बस, मेट्रो ट्रेन, विमान, इन सभी में जो किस तरीके से बॉम्ब वगैरह डिटेक्ट हो जाता है तो उसको कैसे बेसिकली जो एक्टिवेट से डीएक्टिवेट किया जाता है, किस तरीके से बम को खोजा जाता है। इसमें के नाइन डॉग स्क्वाड इकाई भी होती है, बम निरोधक टीम भी होती है। तो इस अभ्यास का उद्देश्य बस यही है, duty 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 to share, यानी कि निर्देश के अनुरूप सुरक्षा एजेंसियों के बीच में सहयोग और ज्ञान को साझाकरण करना। एनएसजी जो है ना, इसके महानिदेशक का नाम क्या है? भृगु श्रीनिवासन है और इसका हेडक्वार्टर हरियाणा के मानेसर में, ये क्वेश्चन आ चुका है। इसकी स्थापना 1986 में हुई थी, ये याद रखना आप लोग। और आप गुरुग्राम के बारे में बहुत सारी चीज़ें जान सकते हैं चाहें तो। जैसे गुरुग्राम को आप पहली तो बात है कि इसको स्थापित कब हुआ मानते हैं, 1 नवंबर 1966 को इसकी स्थापना हुई थी। और गुरुग्राम का जो एरिया है वो कितना है, बारह सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर इसका लगभग एरिया है आपका। और गुरुग्राम जो है ना, इसी का एक शहर पटौदी, शायद कल की क्लास में इसका जिक्र हुआ था, पटौदी मंडी, ठीक है ना, पटौदी मंडी जो है ना, इसको हरियाणा का तेईसवां नगर परिषद जो है ना बना दिया गया है पटौदी मंडी को। और गुरुग्राम के कई सारे खुद के नाम हैं, मतलब बहुत नाम है, जैसे साइबर सिटी के नाम से इसको जाना करते हैं, साइबर सिटी हरियाणा की साइबर सिटी, हरियाणा की मॉल सिटी भी इसको कहा करते हैं, हरियाणा की एंटरटेनमेंट सिटी भी कहते हैं इसको। ज्वेलरी पार्क भी अगर आपसे पूछ लिया जाए हरियाणा में कहाँ पे है, ज्वेलरी पार्क भी हरियाणा के इसी गुरुग्राम में ही है। इवन सोलर सिटी के नाम से जानते हैं क्योंकि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर भी यहीं पे ही पड़ता है आपका। <clears throat> इसके अलावा IT hub, Haryana का IT hub अगर पूछ लिया जाए तो भी गुरुग्राम ही है। मिलेनियम सिटी के नाम से भी इसको जानते हैं हम लोग, मेडी सिटी भी इसी को जानते हैं हम लोग, <clears throat> और इंडस्ट्रियल हब भी हरियाणा का गुरुग्राम ही है। Dream city, dream city Haryana की गुरुग्राम ही है। हरियाणा में सिलिकॉन वैली, सिलिकॉन वैली भी यही कहलाती है आपकी। और इसके अलावा कॉल सेंटर, कॉल सेंटर का कैपिटल है वो भी हरियाणा का गुरुग्राम ही है। हरियाणा की इकोनॉमिक कैपिटल भी यही है, बल्कि इकोनॉमिक कैपिटल, वित्तीय राजधानी हरियाणा की यही कहलाती है। तो ऐसे बहुत सारे नाम है इसके, ये आप याद कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जो है ना, महिलाओं की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा थी 2011 की जनगणना के अनुसार 77.6 परसेंटेज, ठीक है ना। यहाँ पे ओवरऑल देखा जाए तो एजुकेशन लेवल ठीक ठाक है। इसके अलावा एक बात और याद रखना है आपको कि गुरुग्राम जो है ना, यहाँ पे कुछ और भी आपका इकोनॉमिक जोन, जैसे आपका हरियाणा में आप ना सीईटी की तैयारी कर रहे हो तो सीईटी के मेंस पेपर में एक सिलेबस है, अपने प्रतिज्ञा बैच में हरियाणा इकोनॉमिक्स भी मैंने पढ़ाना है आपको, तो उसमें एक एस ई जेड जोन होएगा आपका, S E Z, S E Z मतलब स्पेशल इकोनॉमिक जोन होते हैं। तो ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन की स्थापना हरियाणा के मानेसर में की जा रही है। मानेसर में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और रिच क्वेश्चन है ये वाला, जरूर याद रखना। इसके अलावा रक्षा विश्वविद्यालय भी अगर आपसे पूछ लिया जाए, डिफेंस यूनिवर्सिटी है, ये भी हरियाणा में कहाँ पे है, ये पड़ती है बिनोला के अंदर। बिनोला गांव कहाँ पे है सर? ये गांव गुरुग्राम के अंदर ही है आपका।
इसके अलावा इंडिया का जो कॉर्पोरेट अफेयर का हेडक्वार्टर है, इंडिया इंडिया का जो कॉर्पोरेट अफेयर है, कॉर्पोरेट अफेयर डिपार्टमेंट है ना, वो मानेसर में ही सेटअप किया गया था, साल 2008 के अंदर सेटअप किया गया था। मानेसर वैसे खुद हरियाणा का एक पुलिस जिला है, पुलिस जिला हरियाणा का एक तो हांसी है, एक दूसरा है मानेसर है, और तीसरा अभी पिछले आ, मतलब अभी रिसेंट ही बना है आपका डब वाली बना है, डब वाली सिरसा के अंदर पड़ता है, डब वाली, ठीक है, तो ये याद कर सकते हो आप। इसके अलावा और हरियाणा के इस मानेसर के लिए क्या याद करोगे आप लोग, मारुति, मारुति सुजुकी, ठीक है ना, इंडिया में काफ़ी ज़्यादा भरोसे के साथ में इसका नाम लिया जाता है <clears throat> और मारुति सुजुकी का ऑफिस है वो यहीं पे ही है। हालांकि अब तो तीन ऑफिस हो गए हैं हरियाणा में, तो गुरुग्राम का मतलब मानेसर, गुरुग्राम का मानेसर का, और एक ऑफिस हो गया अभी बन रहा है वो खरखोदा सोनीपत के अंदर बन रहा है वो, ठीक है, तो वो ज़रूरी ज़्यादा है, ज़रूर याद रखना आप लोग। वैसे मारुति ने अपनी पहली बिक्री जो स्टार्ट की थी ना वो 1983 के अंदर की थी। सो यहाँ उद्योग तो सेटअप 1981 में हो गया था आपका, लेकिन 83 से जो है ना बिक्री स्टार्ट की थी ये। और गुरुग्राम के मानेसर में ना एक आईएमटी भी सेटअप किया जा रहा है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आईएमटी क्या होता है सर? आईएमटी होता है इंडस्ट्रियल मॉडल टाउन बोलते हैं इनको। तो ये हरियाणा का ग्यारहवां नगर निगम भी है और इसको आईएमटी के रूप में भी सेटअप किया जा रहा है हरियाणा के अंदर। तो आईएमटी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आजकल के ऐसे ऐसे सवाल काफ़ी ज़्यादा जरूरी होते हैं आपके, ठीक है। और गुरुग्राम को तो एक ना इंटीग्रेटेड हब भी सेटअप किया जा चुका है। इंटीग्रेटेड मतलब एक ही जगह से पूरे जिले को कंट्रोल किया जा सकता है। <clears throat> एक अमेरिका की ना बहुत फेमस कंपनी है जिसका नाम है सिस्को। सिस्को कंपनी का अगर हेडक्वार्टर पूछ लेना तो सिस्को का जो ग्लोबल साइबर रेंज है ना वो भी यहीं पे ही है, गुरुग्राम के अंदर ही पड़ती है। इसके अलावा इसी मानेसर के अंदर ही ना एक न्यूरो साइंस यूनिवर्सिटी भी है, मतलब national national brain brain research institute जो है ना वो यहीं पे ही है, मतलब भारत का मस्तिष्क शोध अनुसंधान। हालांकि ये आ, कौन से मानेसर के अंदर एक गांव पड़ता है, मानेसर के अंदर ये गांव आता है जिसका नाम है नवाल, नवाल गांव है। 1997 के अंदर जो है ना ये सेटअप किया गया था। यहाँ पे न्यूरो साइंस है, न्यूरो साइंस सेंटर वगैरह कह सकते हो आप लोग। और वैसे ये नेशनल नहीं बना था उस टाइम पे, 1997 में सेटअप हुआ था ना, तब नेशनल नहीं था। नेशनल के रूप में इस साल 2003 के अंदर सेटअप हुआ है, इसको नेशनल बनाया गया था। और इसके अलावा जो है ना एक चीज़ और आपको बताता हूँ मैं, जो हरियाणा के अंदर एक डिपार्टमेंट है HIPA department, H I P A, H I P A HIPA, जिसको हरियाणा लोक प्रशासन संस्थान भी कहा करते हो आप लोग। ये भी गुरुग्राम के अंदर है, पर इसका सेटअप कब हुआ था एक क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, 1983 के अंदर सेटअप हुआ था, जरूर याद रखना आप लोग। इसके अलावा जो आप गुरुग्राम को ना एक और वजह से भी जाना करते हो, और वो वजह है सुल्तानपुर नेशनल पार्क। हरियाणा का जो एक दो हरियाणा में वेटलैंड साइट है जिसमें सुल्तानपुर नेशनल पार्क और एक भिंडावास, ये दोनों हरियाणा के अंदर जो है ना वेटलैंड साइट के रूप में, दर्जे के रूप में स्थापित है आपकी। मतलब गुरुग्राम काफ़ी बड़ा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो बताने लायक है, मतलब काफ़ी लंबा टाइम लग सकता है इसमें बताने के लिए, लेकिन कुछ चीज़ें जो अभी रैंडम याद आ रही है मुझे, मैं आपको ने शेयर कर दी मैंने आपको। आ, अगला सवाल भी क्योंकि गुरुग्राम से रिलेटेड ही है वैसे, हाल ही में भारत की क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का नाम है आई सी आर ए इरका, और इसने अभी रिसेंटली 2024-25 की दूसरी तिमाही में जीडीपी परसेंटेज का कितना अनुमान लगाया है भारत के लिए, तो साढ़े छः परसेंटेज का लगाया है। ये अपने हरियाणा के गुरुग्राम बेस्ड कंपनी है, ठीक है ना, और इस कंपनी ने अभी साढ़े छः परसेंटेज का अनुमान लगाया है, हालांकि घटा दिया है। पहली तिमाही में ये कितना था, क्वार्टर फर्स्ट में 6.7 था, अब ये जुलाई से सितंबर में घट के साढ़े छः परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। ये भारत की जीडीपी में कमी मुख्य रूप से भारी बारिश और कमजोर कॉर्पोरेट प्रदर्शन के कारण है। ये फाइनेंशियल ईयर 2025 के लिए इसका अनुमान सात परसेंट पे बरकरार रखा है ये, और साथ ही बैक एंडेड रिकवरी का भी अनुमान रखा है इन्होंने। इस कंपनी के जो एमडी और सीईओ है वो रहे रामनाथ कृष्णन, और इसके जो गैर कार्यकारी अध्यक्ष है अरुण दुग्गल है, हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है। उन्नीस सौ इक्यानवे में ये कंपनी सेटअप हुई थी आपकी, ठीक है। चलिए आज का जो सेशन है वो इतना ही रखते हैं। आपके लिए सवाल है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के प्रधान सचिव अभी हाल ही में कौन बने हैं, बताइए इसके बारे में विस्तार से। कल फिर मिलता हूं लेटेस्ट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे आप सभी प्यारे बच्चों को। और प्लीज़ वीडियो को लाइक के साथ साथ शेयर, मतलब आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सिर्फ वीडियो को देख लेते हैं, बहुत कम परसेंटेज लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब अभी किए हुए हैं, तो प्लीज़ ऐसा ना करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी बताएं, शेयर किया करें, स्टेटस हमारे भी लगाया करें, हाँ ऐसा कर सकते हैं आप। शुक्रिया, राधे राधे।